दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने तिहाड़ जेल से अरविंद केजरीवाल के स्वास्थ्य को लेकर एक रिपोर्ट मांगी थी। इस रिपोर्ट में तिहाड़ जेल की तरफ से ये दावा किया गया है कि जो मेडिकल डॉक्यूमेंट्स अरविंद केजरीवाल को तिहाड़ जेल भेजते वक्त उनके पास जमा कराए गए थे, उसमें तेलंगाना के एक डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन है जिनसे अरविंद केजरीवाल का इलाज चल रहा था और उसमें ये बात कही गई है कि अरविंद केजरीवाल की जो इंसुलिन है वो काफ़ी समय पहले से ही बंद कर दी गई थी और उन, उनको दवाइयों के जरिए उनका ट्रीटमेंट चल रहा था। इतना ही नहीं, इस रिपोर्ट के अंदर आरएमएल की उस रिपोर्ट का भी जिक्र किया है जब अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद उन्हें वहां पर लेकर जाया गया था मेडिकल कराने के लिए। इस, इस रिपोर्ट के अंदर कॉन्स्टिपेशन की का जिक्र किया गया और साथ ही कुछ दवाइयों का जिक्र है जिनके जरिए अरविंद केजरीवाल के जो शुगर है उसका इलाज चल रहा था। दोनों ही रिपोर्ट के अंदर ये दावा किया गया है कि अरविंद केजरीवाल को इंसुलिन दिए जाने का जिक्र नहीं है।